अंतरिक्षेको ती असीम गहिराई मा रहेको एक कालो घेरा जो हरेक समय ग्राविटी अनी मासे जरुलाई आफु भीत्र अलमलाई रहन छा। एकैसिनमा समपण सोलर सिस्टम लाई निलना सकने यो दानब भीत्र बात कस्तो हला रई यसको भीत्र की हला। आखेरे ब्लाइक होलले काम कसरी गर्छा। अजै भनाउं हामरो ग्यालेक्सी मिलकी वेमा पनी कुने ब्लाइक होल छकी छाई नौँ इस समय रहस्यको समाधान गर्न आजा हामी ब्लाइक होलको यात्रामा जाने प्रियास गर्ने छाूं। तेसाईले दर्शक महनभाब भीडियो अंतिम सम्महेर नौँ हला। किनकी आजको यात्राले पक्के तपायलाई धेरे कुराको जानकारी दिनेता शानाई साथाई कईयों पटक योस्नोजना बाधे हुन होने शाकी यस्तपनी हुना सक्षा। वेल तपायी हेर दे हुनोंचा फ्याक्ट फ्लिक्स एजडे। आउन होस बीडियो लाई सुरू गराउं। सबै कुराई यो दानापको नियंत्रणमा आउशा र यस्वित्र समाहेत हुन्छा। तर यसले मात्राई तेती इस्पष्ट गर्धैना। तेसाईले येदी तपायी पनी एही सोचते हुनोंचा भने एक पटक यो तस्पिर हेर नो होस। यो तेही ब्लैक होल को तस्पिर हो जुन जंडई 4 बर्ष पहिले याने कि 2019 मा इंट्रणिश्टनल इवेंट होराईजन टेलिस्कूप द्वारा क्याप्चर गरिये कु थियो। वेल यो पुण ब्लैक होल को तस्पिर दहुनाई सकताई नौ खुनाई पनी तस्पिर खिस्नकला आगे लाइट रेंज बस्तुमा ठोकी एर लेंज मा प्रवेस गरनू आवसेक्षा। ये सोता ब्लैक होल ले हरे कुरालाई निल नस्तक्षा, जस्तोकी हामिले भनी शक्यों प्रकास लाइपनी। त्यसभाय यो अनवठ उपलब्धी कसरी पुराभाय हला। अनिहालों यो तस्पिर मां ब्लैक होल नभाई ब्लैक होल वरी परी रहेको उज्यालो घेराला क्याप्चर गरियेको छा यो बास्तप मां अरुकेही होईना ब्लैक होल को स्याडो यानी छाया हो बास्तपमा जब कुनैपनी ब्लैक होल ले प्रकासलाई आफै भीत्र सोच्छा तब त्यसको वरी परी प्रकासको एक सरकल बन्छा जसलाई बैज्यानिक र अंतरिक्षे यात्रिले एकरेजन डिस्क नाम दिये का शन वेल यो तफ़यो ब्लैक होल अर्थाद ब्लैक होल को स्याडो को पहिलो तस्पिर को कुरा तरा हमरो बास्तबिक प्रस्ण यो हो की बास्तपमा ब्लैक होल भीत्र की होन छा आउन होस जानने प्रियास करौं यो पक्का सकी ब्लैक होलको केहिसाए लाइट इयर नजिक पुगदा पुगदै आमरो इस्टे सिप मा भयानक ग्राविटिशनल पुल लागने शा यदि यो समय मा यो ब्लैक होलक उने ठुलो ताराहरुको संपर्कमा आयरहेको हुने शा भने यो जन डर लागदो साबित हुन पुगदै आफु भित्र समाहित करने शा प्रयसले निलने शा तरपनी हाइफो थेटिकलली मानों अंतरिक्षे यान रहामी मानव जाती धुगदै यस टफ कंडिशन बाटस सर्फाइव गरें रहामी यस ब्लैक होल मां सुरक्षित रुपमा प्रवेस गरें भने बैज्यान और हामीला यो पनी कंफाम होने शाई ना कि हामी यहां कुने सर्फेस मा छों कि शाए ना भने रहाज जैसले को गरें ब्लैक होल भित्र समय रोकिय यको जस्ते लागने शा यहा ब्लैक होल लाई जबसम मां हामी बहिर बाट अभजारव गरी रह непा होने शाऊं समय होल अबरोध हरुले भरियेको छा कि ब्लैक होल मां बास्तप में कुने डाइनामे सेटी छाइना यस प्रस्णको उत्तर जानना कला आगे आमें ब्लैक होल को अरको तर्फ जानु परने हुन्छा जसलाई बास्तप मां नरकको धोका भनें छा यहांको द्रिश्य बिल्कुले फरक् बस्तु हरु एक जार किलोमेटर प्रती सेकेंड भन्दा ती प्र गतिमा खुमी रहेकाशन रट्राफल गरी रहेकाशन तर अब सोस्तो पर्ने कुरा युशा कि ब्लैक होल को दुबैच्यों मां नेचर को एस्तो भिन्यता कसरी हुना सक्षा आखिरि ब्लैक होल मां कुने ब बस्तो को गतिमा एति फरक कसरी हुना सक्षा पास्तर मा ब्लैक होल को वर्किंग प्रिंसिपल र वज्यानिक सिद्धांत एस्तो छा ब्रहांडमा रहेका अन्य बस्तो हरु जस्तै ब्लैक होल को बारेमा मानबले बुजन धेरे फ़हिले देखी सुरुभाईकु थिये ना ब ब्लैक होल को अनुसंधान मा ब्लैक होल लाई एक नो एसकेब जोन को नाम दिये का थिये। काल का अनुसार टाड़ा अंतरिक्षियामा एक इस्तो इस्तान अबस्तित छा जहां गुरूत आकर्षन बलको दवाब एत्ति धेरे शाकी येसको नजिक आउने हरेक बस्तु चाह इस हाइफो थेसिस लाई आइन्स्टाइन को जनरल थेओरी अफ रिलेटिबिटी भन्दा ठीक एक साल फहिले सन 1915 मा पब्लिस गरे का थिये। जसको अरक बर्ष यानी सन 1910 मा काल ले येस दुनियालाई शारे का थिये। तर उनको मृत्यु पसे नई येस थेओरी नोए इ ज्यान कथा लेखा खरू, हरे काला आगी ब्लैक होल एक इंट्रेस्ट को विशय बन्न फुग्यो। स्वय बर्ष भन्दा बड़ी को यो समय मा ब्लैक होल मा आधारी धेरे पुष्टक्र चलचित्र हरू मने काशन। तर येसे शिल्चिलामा फर्दर रिसर्च काला आगी स् अलवर्ट आइंस्टाइन र रेन्हार्ड गेंजल जस्ता खागुल एस्ट्रोफेजिस्ट ले पनी आफना योगदानलाई नोट गराए। इस सबय अनुसंधान्दर ब्लैक होल को पसिलो तस्बिर आगमन पसे ब्लैक होल को अस्तितो पुष्टी भाईको देखेंचा। य अफनो बिचार ले फरियेको एक कमेंट छोडना न फूल नुखला। एदी थपाइलाई आजको भीडियो नलेजिबल लाग्यो भने लाइक अनी सियर गरना न फूल नुखला। यस्ताई अंतरिक्षियरा खगल बिज्ञान संग सम्मन्देद भीडियो हरू हेरना हामरो चैनल फैक्ट्फिक्स एजडे लाइ सब्सक्राइब गरना न फूल नुखला। हामी अरको एपिसोड मा इस्ताई रोचक विशे बस्तो को साथ मा उपस्तित हुने ने शों। तब सम्म विदा हुन शों। नमस्कार।